Guys it's me Ansh and I am back with the another video. तो गाइस आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं OxygenOS 13 अपडेट का फुल रिव्यू। अब ये जो अपडेट है ना आज ऑफिशियली इंडिया के अंदर अवेलेबल हो चुका है OnePlus 10 Pro device के लिए कि आप लोग जाके इसका बीटा टेस्टिंग कर सकते हो। तो अगर आपके पास OnePlus 10 Pro है, जाओ इसका बीटा अपडेट अपने डिवाइस के अंदर आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो। बाय the way इस अपडेट के अंदर आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं और बहुत सारे चेंजेस हैं। तो लिटरली मैं आपको पूरे के पूरे चेंजेस के बारे में बताऊंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर से कर सकते हो। करते हैं हम लोग यहाँ पे जल्दी से वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले ना आप लोगों को यहाँ पे जो लॉक स्क्रीन के अंदर चेंजेस हैं वो देखने को मिल जाते हैं। आप लोगों को ना जो लॉक स्क्रीन है इसकी काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुकी है। यहाँ पे आपकी जो लॉक स्क्रीन का विजिट है इसको वापस से थोड़ा सा बड़ा कर दिया, क्योंकि आपको पता है OxygenOS 12 के अंदर इसको छोटा कर दिया गया था, OxygenOS 11 के अंदर ये बड़ा था, अब इसको वापस से बड़ा कर दिया गया है। तो ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आई, बट कोई बात नहीं। आपकी जो लॉक स्क्रीन है काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक लग रही है। इसके अंदर ना मटेरियल you का इंप्लीमेंटेशन आपको काफ़ी हद तक देखने को मिलने वाला है। और लिटरली मैं आपको बताऊँ, आपके जो OxygenOS 13 है इसके अंदर मटेरियल you का इंटीग्रेशन हो चुका है। लाइक आप लोग यहाँ पे आइकन्स को देख सकते हो। होम स्क्रीन को अगर आप लोग देखो तो आपके जो आइकन्स हैं होम स्क्रीन के ऑल ओवर जो लेआउट है वो मटेरियल you design में आपको देखने को मिल रहा है। तो यस, इस चीज़ का इंटीग्रेशन ऑफिशियली हो चुका है एंड आपको ना काफ़ी सारा यहाँ पे मटेरियल you का डिज़ाइन देखने को मिलता है, जिसके बारे में हम लोग आगे ना बात करने वाले हैं। एंड आफ्टर that आप लोगों को अगर हम लोग बात करें मेन होम स्क्रीन की, तो मेन होम स्क्रीन के अंदर जो आइकन्स है वो सिमिलर ही है जैसे हमें OxygenOS 12 के अंदर देखने को मिलते थे। यहाँ पे ना आपको एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल गई है कि आपको ना थोड़े बड़े विजेट्स देखने को मिले हैं और बहुत हद तक ही iOS से इंस्पायर्ड है। इंस्पायर्ड क्या आप लोग कॉपी कह सकते हो, मैं तो इसको इंस्पायर्ड कहता हूँ क्योंकि यार मैं तो यूट्यूबर हूँ, मैं ऐसे डायरेक्ट नहीं कह सकता, बट आप लोग कह सकते हो। इसके बाद जो आपको नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है वो यार एकदम मटेरियल you type का हो गया। एंड इसके अंदर आप लोगों को ना जैसा गूगल का स्टॉक मटेरियल you वाला आपको नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है ना, उसी टाइप का है, फुल स्क्रीन का हो चुका है। तो कलर ओएस का ना सेम यहाँ पे इंटीग्रेट हो चुका है और इसके जो आइकन्स हैं आप लोग भी यहाँ पर देख सकते हो बड़े बड़े हो गए हैं। और ये थोड़ी थोड़ी मुझको याद दिला रहा है MIUI के नोटिफिकेशन पैनल के। आपको ही पता है उसके अंदर जो वाईफाई एंड ब्लूटूथ और ये जब ये सब जो आइकन्स हैं वो बड़े होते हैं एंड बाकी सारे के सारे सर्कुलर आइकन होते हैं छोटे। तो ये उसी की सेम मुझे याद दिला रहा है, पता नहीं क्यों। आपको भी ऐसा लग रहा है नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। आफ्टर और अगर हम लोग बात करें अलग और चेंजेस की, तो आप लोगों को यहाँ पे जो सीमलेस यूआई है वो यहाँ पे देखने को मिल जाती है। लाइक आप लोगों को ना नोटिफिकेशन पैनल, इसी के साथ साथ रिसेंट बार मेन्यू के अंदर सब जगह आप लोगों को रोटेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और काफ़ी ज़्यादा सीमलेस यूआई है। यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं। तो यूआई के मामले में काफ़ी ठीक ठाक है। इसके बाद ही आपको नोटिफि यहाँ पे ना आपको वन प्लस का स्काउट देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आपको थोड़े से नए चेंजेस देखने को मिले हैं। ये स्काउट मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताया था, उसमें भी था और इसमें भी यहाँ पर इसको सेम ऐसा ही लुक रहने वाला है। तो ये चीज़ आपको काफ़ी ठीक देखने को मिलने वाली है एंड काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको ऑल ओवर कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती। यहाँ पे आप लोग चाहो तो इसके स्काउट के ना कलर्स को थोड़े चेंज कर सकते हो, वो सब आपके ऊपर है। बट यहाँ पे जो वन प्लस स्काउट है इसको भी एक नया लुक दिया गया है, तो ये चीज़ भी काफ़ी ठीक है एंड काफ़ी अच्छा लगता है।
और इसके बाद अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट चेंज की, तो आपको नेक्स्ट चेंज देखने को मिल जाता है वॉल्यूम पैनल के अंदर। आपको वॉल्यूम पैनल के अंदर यहाँ पे जो आइकन्स हैं इनको थोड़े बड़े कर दिए गए हैं एंड सबको एक साथ इंप्लीमेंट कर दिए गए हैं। पहले क्या था, सब अलग-अलग थे, बट अब इन सबको एक साथ इंप्लीमेंट कर दिए, जो कि ठीक है एंड काफ़ी ज़्यादा मतलब यहाँ पे गुड इनफ आपको लुक देखने को मिलता है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो पावर मेन्यू है वो भी चेंज कर दी गई है। पावर मेन्यू आपको ना काफ़ी आइडेंटिकल सी लग रही होगी M I U I fourteen, M I U I thirteen की तरह, क्योंकि उसके अंदर भी जो ग्लोबल वेरिएंट्स हैं उन एम आई यू आई के अंदर, उसके अंदर भी कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको एंड आफ्टर that मैं इतनी देर से बोल रहा हूँ ना मटेरियल you, तो वो मैं आपको बताता हूँ कि आपको ना आइकन्स वाला जो आइकन कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है ना आपके वन प्लस के डिवाइसेस के अंदर, वहीं पे देखने को मिल जाता है। लाइक आपको यहाँ पे आइकन्स को कुछ इस टाइप का कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये बात अच्छी है कि यहाँ पे आपको अभी भी सर्कुलर का लुक ही नहीं दिया, आपको अभी भी मतलब स्क्वायरिश आइकन्स को चलाना पड़ेगा। और मुझे बहुत बेकार लगा ये चीज़, बट इन लोगों ने अभी तक नहीं इंप्लीमेंट करी। और यहीं पर आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अप्लाई टू the wallpaper. तो आप लोग जिस टाइप का वॉलपेपर रखोगे उस टाइप के आपके आइकन्स एंड आपका जो नोटिफिकेशन सेट के आइकन्स का कलर है वो चेंज हो जाएगा। तो ये आपको कुछ इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड 12 के साथ आपको इंप्लीमेंट हुआ था, बट OxygenOS 12 के साथ आया ही नहीं था, बट 13 के साथ आ गया है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे गैलरी के अंदर हल्का सा चेंज देखने को मिलता है। गैलरी के अंदर भी आपको ना कुछ इस टाइप के मतलब अच्छे से अरेंजमेंट देखने को मिल गई है। जो पहले था ना डिसअरेंज हो जाता था, थोड़ा प्रॉब्लम्स रहती थी, वो आपको अब नहीं देखने को मिलती है। अब आपके सारे आइकन्स एंड सब चीज़ें, सारी फोटोज़ अच्छे से अरेंज्ड हैं, तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। और बाय डिफ़ॉल्ट ओपन होते ही एल्बम्स पे स्विच करता है, आपको एक्सप्लोर वाले ऑप्शन पे नहीं स्विच करता, तो ये चीज़ अच्छी है। नेक्स्ट कैमरा के अंदर आपको बिल्कुल भी चेंज नहीं देखने को मिलते, जो कैमरा का लेआउट है वो वैसा ही देखने को मिल रहा है जैसा पहले था। तो ये चीज़ आपको अभी भी यहाँ पे सिमिलर देखने को मिलती है, कैमरा के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं है। तो ये चीज़ मैंने लगा कि आप लोगों को बता देनी चाहिए, क्योंकि कैमरा एक ऐसा हाईलाइट पॉइंट होता है जिसको सब लोग यूज़ करते ही करते हैं, बट इस बार कैमरे के अंदर ज़ीरो चेंजेस हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कैलकुलेटर की, तो कैलकुलेटर का ऐप टोटली चेंज हो चुका है, आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। वन प्लस का पहले वाला जो कैलकुलेटर था वो मुझे अच्छा लगता था, बट कोई बात नहीं, यहाँ पे भी आपको सर्कुलर आइकन्स देखने को मिल जाते हैं जो कि ठीक लग रहे हैं एंड आपको काफ़ी ठीक ठाक लुक भी देंगे। तो ये चीज़ आपको अभी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम लोग इसके बाद देखें तो आपको यहाँ पे जो क्लॉक एप्लीकेशन है वो कुछ इस टाइप की देखने को मिल जाती है। क्लॉक एप्लीकेशन का जो इनिशियल लेआउट आया था वो पहले थोड़ा अलग था, जिसमें क्लॉक का ना पीछे शैडो देखने को मिल रही थी, बट वन प्लस ने यहाँ पे ऑफिशियली बता दिया कि वो वाला जो लेआउट है वो हमें ऑक्सीजन ओएस के अंदर नहीं, कलर ओएस के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको सिंपल लेआउट देखने को मिलेगा जिसके हल्की शैडो होगी। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी और ठीक ठाक लग रहा है। बट यहाँ पे एक डिजिटल क्लॉक होनी चाहिए थी, क्योंकि मुझे एनालॉग क्लॉक में टाइम देखना नहीं आता, तो मेरे मेरे जैसे लोग लिए तो ये थोड़ा सा मतलब बेकार लग रहेगा। नेक्स्ट आप लोगों को माई गेम्स के अंदर कुछ इस टाइप का लेआउट देखने को मिलता है। यहाँ पे हल्का सा एक चेंज देखने को मिलता है जो आपकी ना प्राइ मतलब आपकी ड्यूरिंग the game आपकी परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छे से मतलब बूस्टेड रखेगा। तो एक यहाँ पे छोटा सा चेंज देखने को मिल जाता है जो इसके अंदर यहाँ पे ऐड हुआ है। इसके बाद आपको यहाँ पे भी जैसे भी लोकेशन मांगेगा तो आपका लोकेशन में भी ना थोड़े से यहाँ पे लोकेशन देने वाले टैब को भी चेंज करा गया है। यहाँ पे आपका हल्का सा मतलब यूआई चेंज है, आपको स्क्वायरिश आइकन्स देखने को मिलेंगे। तो ये चीज़ यहाँ पे हल्की सी मतलब ऐड करी गई, सर्कुलर एंड स्क्वायरिश लुक को बहुत ज़्यादा इंप्लीमेंट करा गया है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे अच्छी नहीं लगी, देखो मैं साफ बोलूँ, क्योंकि मुझको अच्छा लगता था OxygenOS 11 के पीछे वाले, OxygenOS 11 भी ठीक था बट नहीं। इसके बाद आपको पर्सनलाइजेशन वाले ऑप्शंस के अंदर थोड़े से नए चेंजेस देखने को मिलते हैं। लाइक आप लोगों को यहाँ पे मटेरियल यू का इंटीग्रेशन आइकन्स का देखने को मिल जाता है, जहाँ से आप लोग आइकन कस्टमाइज़ कर सकते हो, न्यू फॉन्ट्स को लगा सकते हो। इसके बाद आपको थीम्स के अंदर भी नए थीम्स आई हैं एंड AOD के अंदर आपको न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्लेज आई हैं एंड उसके साथ आपको न्यू न्यू फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी देखने को मिल जाती है, जो कि मुझको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा यार। आप लोग यहाँ पर देखो, आपको कुछ इस टाइप की न्यू ऑलवेज ऑन डिस्प्लेज यहाँ पे ऐड हुई हैं एंड इसी के साथ ना आपको हल्के फुल्के यहाँ पे कैनवास AOD के अंदर भी नए नए चेंजेस ऐड हुए हैं। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है और जो आपकी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इसको भी थोड़ा सा स्टेबल बनाया गया है, क्योंकि बहुत बार आपको प्रीवियस वर्जन में हल्की फुल्की प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी, बहुत सारे यूज़र्स ने बोला था, तो आपको वो यहाँ पे सब सॉल्व कर दी गई हैं। आपको नए नए ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के प्रीसेट भी यहाँ पे ऐड करे गए हैं, जो कि अच्छा लग रहा है देखने में। एंड आपको स्पॉटिफाई का इम्प्लीमेंटेशन इम्प्लीमेंटेशन देखने को मिल जाएगा एंड जोमेटो एप्लीकेशन का आ, मतलब आपको फूड डिलीवरी एप्लीकेशन जो भी होती है उनका इम्प्लीमेंटेशन देखने को मिल जाएगा। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी एंड स्पॉटिफाई यूज़र्स आपको ये वाला फीचर बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। मैं भी स्पॉटिफाई यूज़ करता हूँ तो मेरे लिए भी काफ़ी हैंडी होने वाला है ये फीचर। एंड आफ्टर डैट आपको आ, क्लॉक के अंदर जब अलार्म लगाओगे तो अब आपको ना नए नए अलार्म की नोटिफिकेशन टोन्स भी देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद आपको प्राइवेट सेफ के अंदर यहाँ पे जो लुक है उसको टोटली चेंज कर दिया गया है, क्योंकि पहले आपको ग्रे टाइप का लुक था और वो थोड़ा मतलब अजीब सा लगता था, बट मुझको ये वाला लुक थोड़ा अच्छा लग रहा है। यहाँ पे इसको ऐड करा गया है जो कि ठीक है एंड मेरे हिसाब से चल जाएगा। और आपको क्या लगता है आप लोग नीचे कमेंट करके ना मुझको ज़रूर से बता सकते हो। एंड आफ्टर डैट आपको यहाँ पे मल्टीटास्किंग के लिए कुछ इस टाइप के ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे और जो आपका मतलब ड्रॉअर था एच पैनल वो यहाँ पे कुछ इस टाइप का वर्क करेगा। और यही यार कुछ फीचर्स थे जो कि नए नए इंप्लीमेंट हुए हैं। आपको इनमें से कौन सा फीचर और कौन सा चेंज अच्छा लगा नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर से बता सकते हो। और आज की वीडियो में यार बस इतना ही था। आई होप आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर से कर सकते हो और आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and see you all guys in our very next video.